बच्चों के कान में संक्रमण होना उन्हें गंभीर दर्द और बेचैनी दिलाता है। अक्सर हम देखते हैं कि छोटे बच्चे बहुत रोते हैं और अपने कान को पकड़कर खींचते या मरोड़ते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस दौरान उन्हें कान में या कान के आसपास दर्द होता है। हालांकि छोटे बच्चे के कान बहुत ही संवेदनशील होते हैं, इसलिए इनके कान में होने वाले संक्रमण का इलाज तभी करें जब इस बात की पुष्टि हो कि वे कान के संक्रमण से संक्रमित हैं। आप छोटे बच्चे के कान के संक्रमण को रोकने के लिए घरेलू उपाय भी आजमा सकते हैं। बच्चों के कान दर्द को घरेलू उपचार से भी ठीक किया जा सकता है। आज इस वीडियो में आप बच्चे के कान के संक्रमण का घरेलू इलाज और उपचार संबंधी नुस्खे जानेंगे। बच्चे के कान में संक्रमण के लक्षण। बच्चों के कान में संक्रमण होने के बहुत से लक्षण होते हैं। हालांकि छोटी उम्र होने के कारण बच्चे स्वयं यह नहीं बता सकते हैं कि उन्हें परेशानी कहाँ है, लेकिन बच्चों में कान दर्द होने और कान के संक्रमण होने पर कुछ विशेष लक्षण होते हैं जिन्हें देखकर आप समझ सकते हैं। इन लक्षणों में शामिल हैं चिड़चिड़ापन, कान नोचना या खींचना, भूख में कमी, नींद न आना, बुखार होना, कान से तरल पदार्थ बाहर निकलना। कान में संक्रमण होने के दौरान बच्चों को चक्कर भी आते हैं। बच्चे के कान में संक्रमण का इलाज गर्म सिकाई। यदि आपका बच्चा कान दर्द के कारण रो रहा है या अपने कान को नोच रहा है तो यह लक्षण कान में संक्रमण होने के हो सकते हैं। इन लक्षणों को दूर करने के लिए आप गर्म सिकाई का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप कपड़े की कई तह को मोड़कर उसे गर्म करें और बच्चे के सहने योग्य गर्म होने पर कान की सिकाई करें। इसके अलावा आप इलेक्ट्रॉनिक हीटिंग पैड का भी उपयोग कर सकते हैं। यह बच्चे के कान में होने वाले दर्द को कम करने में सहायक होता है।
अगर आपको
बच्चों के कान संक्रमण का घरेलू उपाय गर्म तेल। यदि आपके बच्चे के कान से किसी प्रकार का तरल पदार्थ नहीं निकल रहा है, लेकिन फिर भी बच्चे को कान में दर्द या खुजली हो रही है, तब आप हल्के गुनगुने या कमरे के तापमान पर जैतून का तेल या तिल के तेल की कुछ बूंदें बच्चे के कान में डालें। ऐसा करने से कान के अंदर मौजूद संक्रमण और मैल आसानी से बाहर निकल आता है। बच्चे के कान में संक्रमण से बचने के लिए हाइड्रेट रखें। जब बच्चे के कान में संक्रमण होने के दौरान शरीर में पानी की कमी होने की संभावना अधिक रहती है, क्योंकि इस दौरान बच्चे के अधिक रोने से शरीर की ऊर्जा और पानी का अधिक उपयोग कर लिया जाता है। ऐसी स्थिति में बच्चे को पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थों का सेवन कराना चाहिए। इसके अलावा तरल पदार्थ को निगलने से यूस्टेशियन ट्यूब को खोलने में मदद मिलती है, जिससे कान के अंदर फंसा हुआ द्रव या मैल बाहर निकल सकता है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।